टेलीवीजिन के सबसे चल्सित यल्टी सो बिग बॉस बारा में इस सटवे दिन बहुती चौकाने वाला एलिमिनेशन हुआ यह एलिमिनेशन बिग बॉस की इतियास में पहली बार हुआ है बता दें कि बिग बॉस का कहना ना मानने के करण सलमान खान ने वीकेंड के वार में कामनर कंसिस्टेंस सिवासीस को बाहर ही निकाल दिया ऐसे में बिग बॉस मेकर्स पर नाराज शिवासीस ने अपने इंटर्विव में घर की सारी पोल पट्टी खोल डाली और खुद की कोई गलती नहीं बताई दरसल इस हफते रोमिल चौदरी घर के नए कप्तान चुने गए थे इसके बाद इमुनिटी के अलावा रोमिल को बिग बॉस ने इस स्पेशल पावर दी थी रोमिल की इस हफते काल कोठरी के सजा के लिए तीन दावेदारों को चुनना था जिसे लेकर घर में हंगावा बन दिया इतना ही नहीं घरवालों ने बिग बॉस से खिलाफ बगावत कर दी रोमिल के लावा इसकी सजा सभी सदर्स्यों को भुगतनी पड़ी कलर चैनल द्वारा जारी प्रोमों में दिखाया गया है कि रोमिल चौधरी को बिग बॉस दीन कंटेसर को काल कोठरी बेजने के लिए टिकट देने का मौका दिया रोमिल ने मेगा घाड़े को काल कोठरी के टिकट दिया मेगा कहती हैं अगर गाली गलोज के लिए मुझे जेल वेया जा रहा है की तो सुर्वी को भी काल कोट्री जाना होगा। इसके बाद रोमिल सुर्वी को काल कोट्री की सजा के लिए चुनते हैं। दरसल रोमिल जेल जाने के लिए मेगा धाड़े का नाम लेते हैं अपना नाम सुनते ही मेधाक गुस्टे में आ जाती हैं और वे जेल जाने के लिए मना कर देती हैं दोनों के बीच कहा सुनी होती है उसके बाद रोमिल सिवासीस का नाम लेते हैं शीवासीज भी इस बाग से गुस्सा हो जाते हैं और गुस्से में ठीकट फिक देते हैं हंगा मांबल का देख बिग बॉस सभी कंटेस्टेट को सजा सुनाते हैं बिग बॉसों में इकलावा सभी को अगले हफ्ते के लिए नॉमिनेट कर देते हैं